फ्रेंड तो स्टार्ट करते हैं class 10 chapter number twelfth. और ये ट्वेल्थ पहले यही chapter 13 था, बट इस जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ये चैप्टर हमारा ट्वेल्थ है। तो न्यू सिलेबस 2023 एंड 24 के अकॉर्डिंग मैं पढ़ाना चाहता हूँ, पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पर चैप्टर मैंने बताया ट्वेल्थ है और आज हम क्या करने वाले हैं, इंट्रोडक्शन। और इस चैप्टर का नाम क्या है भैया, surface area & volume. तो हमारा यही बुक है, तो देख सकते हैं ये बुक्स के अकॉर्डिंग हम करने वाले हैं सोल्यूशन। तो चलते हैं आगे। surface area को देख रहे होंगे, ये इस टाइप का आपका क्यूब होता है, ठीक है। और ये फिगर मैंने यहाँ पर बना दिया है और इसमें क्या होता है सारी चीज़ बताएंगे, कौन-कौन से फॉर्मूले लगेंगे, कैसे लगेंगे, सब बताएंगे। तो यहाँ पर जो इस क्यूब का फॉर्मूला होता है कर्व surface area या लेटरल surface area. तो यहाँ पर मैंने curve surface area lateral surface area लिखा हो, तो इसका मतलब दोनों सेम होता है। कर्व surface area आपको कब लगाना है, आकार का कोई फिगर होगा उसको लिए कर्व surface area use करना है, लेटरल surface area वो भी यूज़ करना है जो कोई भी फ्लैट चीज़ होगा, जैसे कोई बॉक्स हो गया तो बॉक्स के लिए आपको लेटरल surface area लगाना है। तो lateral surface and curve surface area क्या होता है, लेटरल surface area का मतलब कि ना ऊपर टॉप का चाहिए ना बॉटम का चाहिए, बस मुझे साइड साइड का चाहिए एरिया, तो आपको निकालना होता है लेटरल surface area. तो यहाँ पर lateral surface, lateral surface area of cone क्या होगा, फोर ए स्क्वायर। क्या होगा, फोर ए स्क्वायर होगा, दिख रहा होगा बिल्कुल। अब टोटल surface area में क्या होता है, टोटल surface area का मतलब होता है कोई भी फिगर होगा उसका टॉप भी चाहिए, बॉटम भी चाहिए और चारों तरफ का भी चाहिए। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, इसका सीधा फॉर्मूला आप लगाइएगा, total surface area T S A का मतलब मैंने फुल फॉर्म लिख रखा हूँ। तो जब इस क्लास में हम जो पढ़ेंगे ना तो इसमें हमेशा शॉर्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे, शॉर्ट फॉर्म। तो total surface area of cone का फॉर्मूला क्या होगा, six A square, six A square होता है। अब यहाँ पर जानते हैं भैया वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का मतलब होता है क्या है, कोई भी फिगर का कैपेसिटी कि उसके अंदर सामान कितना आ सकता है। कुछ भी ले लीजिए, जैसे कोई बोतल ले लीजिए या बोतल के अंदर कितना पानी आएगा, कैपेसिटी मतलब उसके अंदर कितना स्टोर, स्टोरेज होगा, स्टोरेज की बात किया जाएगा तो आपको हमेशा वॉल्यूम निकालना होगा। अब यहीं पर कितना सामान आएगा या कितना चीज़ आएगा, ये इसके लिए आपको निकालने के लिए एरिया नहीं निकालूंगा, वॉल्यूम निकालोगे। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर। क्या होता है, ए स्क्वायर होता नहीं है, क्यूब होता है। यहाँ पर गलत हो गया है तो यहाँ पर आप क्यूब बना लीजिए। क्या बना लीजिए बाबू, क्यूब, ए क्यूब होता है, ठीक है। क्यों होता है, क्योंकि जो हमारा क्यूब होता है ना उसका तीनों डायमेंशन, लेंथ, लेंथ हमारा ए होता है, ब्रेथ भी ए होता है और हाइट भी क्या होता है, ए होता है। तीनों जो डायमेंशन होता है ना सेम होता है। इसलिए जब तीनों डायमेंशन को L multiply B multiply height करोगे तो देखो ए की जगह एल रखे, बी की जगह भी ए रखे, इंटू एच की जगह भी ए रखे, तो सॉल्व करने पर ए का पावर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है।
जो हमारा क्यूबोर्ड होता है बाबू, क्यूबोर्ड में जो हमारा क्यूब है ना, उसके अंदर जो लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट आपस में सारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। क्यूब के फॉर्मूले लिख लीजिए आप लोग, जल्दी से लिख लीजिए। चलो फेस किसे बोलते हैं, एज किसे बोलते हैं और वेटेक्स किसे बोलते हैं। तो यहाँ पर जो ये बिंदी बिंदी टिप दिख रहा होगा, जब तीनों लाइन एक जगह मिलता है इसको वेटेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू, वेटेक्स बोलते हैं। ठीक है, और फेस किसे बोलते हैं, जो ये आगे वाला पोर्शन पूरा है ना, है ना, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फेस बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारे टोटल कितने फेस होते हैं, छः फेस होते हैं। कितने होते हैं, छः। आप कुछ भी देख सकते हैं, कोई भी बॉक्स लेकर देख सकते हैं, जो सामने से जो दिख रहा है, जैसे ये फेस जितने दिख रहे हैं ना, देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड, और इसके पीछे भी होगा तीन, तो टोटल छः फेस होते हैं। फिर एजेस किसे बोलते हैं, एजेस ये साइड वाले, ये वाला एजेस बोलते हैं। क्या बोले, ये वाला साइड जो दिख रहा है ना यहाँ वाला, इसको मतलब मान लो कि ये वाला साइड को ही क्या बोलते हैं, एजेस बोलते हैं। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर मैंने बताया वेटेक्स किसे बोलते हैं और एजेस किसे बोलते हैं। ये वाला लाइन को जो यहाँ पर जो दो लाइन एक जगह मिलता है ना, उसको एजेस बोलते हैं। और फेसेस किसे बोलते हैं, जो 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 पार्ट जो दिखता है आपको है ना, वो फेसेस होता है। ठीक है, तो हमारे कितने फेसेस होता है मैंने बता दिया, छः फेसेस होता है। और जानने की कोशिश ज़्यादा और कुछ नहीं है, वेटेक्स कोई यूज़ नहीं है आपका, बट फेसेस के लिए मैं बता दिया हूँ। चलिए, तो हमारे सामने आ गया क्यूबोर्ड। तो क्यूबोर्ड में भी वही हमारा फॉर्मूला होगा जिससे क्यूब में था, same as it is formula इसमें होगा, बट उसमें अलग फॉर्मूला था, मतलब निकालना सेम है बट फॉर्मूला अलग है। तो फॉर्मूले पर ध्यान देते हैं। तो यहाँ पर curve surface area and lateral surface दोनों बात सेम होता है, बट लेटरल surface area कब यूज करना है और कर्व surface area कब यूज करना मैंने ऑलरेडी बता दिया था। कर्व surface area वो भी यूज करना, कोई भी गोल आकार वाला फिगर होगा, जैसे बेलन हो गया, कोन हो गया, तो आपको कर्व surface area use करना है, लेटरल surface area यूज जब करना है, जब के पास आपके बॉक्स आकार का कोई भी फिगर की बात किया जाएगा तो लेटरल surface area use करना है। तो इसका लेटरल surface area का मतलब होता है कि भैया चारों तरफ का एरिया। तो इसका फॉर्मूला लिख लीजिए, two H bracket L plus B. तो इसका किसका हो गया, लेटरल surface area का। टोटल surface area क्या होता है, two L B plus B H plus H L होता है। अब यहाँ पर मैं बताता चलूँ, ये याद कैसे कहोगे इतना मुश्किल है, तो ये बहुत ईजी है टोटल surface area use करने के लिए, क्योंकि हमें पता है थ्री डायमेंशन है, उसमें होता है लेंथ, ब्रेथ एंड क्या होता है बाबू, हाइट होता है। इतना समझ में आ गया, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट होता है। तो पहले आपको टू लिख लेना है, पहले ये दो आएगा एल बी, फिर ये दो आएगा, नहीं एल बी आएगा, फिर ये क्या आएगा प्लस बी एच आएगा, फिर एच के बाद क्या आएगा एल आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं एच एल, ये फॉर्मूला आपका बन गया। ऐसे स्मार्ट गिरी से आप फॉर्मूले याद कर सकते हैं। अब वॉल्यूम में मैंने बताया था तीनों जितने भी डायमेंशन होगा उसको आपस में गुना कर देना। तो जो क्यूबोर्ड होता है उसमें तीन डायमेंशन होता है, तो उसको आपस में गुना करो, L into breadth into height, तो आपका ये क्या निकल जाएगा, वॉल्यूम निकल जाएगा। वॉल्यूम मैंने ऑलरेडी बता दिया है, वॉल्यूम उसे बोलते हैं जिस कि ये क्यूबॉइड के अंदर कितनी कैपेसिटी है, कितने इसके अंदर स्टोरेज है, उसको वॉल्यूम बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पर दिखा भी सकता हूँ कि ये वाला को वेटेक्स बोलते हैं और ये वाला जो दिख रहा पार्ट जो सामने वाला फेसेस दिखता है उसको फेसेस बोलते हैं। यहाँ से यहाँ तक दूरी को लेंथ बोलते हैं, यहाँ को वहाँ को विड्थ बोलते हैं और जो ऊँची है उसको हाइट बोलते हैं और विड्थ को हम ब्रेथ भी बोल सकते हैं दूसरे लैंग्वेज में। समझ में आ गया? चलिए जल्दी से उतारिए। मत समझना है कि वो सिलेंडर जो हमारी मम्मी पापा सिलेंडर उसी टाइप का है, बट वो वाली सिलेंडर की बात नहीं किया जा रहा है यहाँ पर। इस टाइप का गोल, इसको हिंदी में बेलन बोलते हैं। यस या नो? बेलन बोलते हैं। चलिए, तो बेलन जो है इसका आज हम फॉर्मूला देखने वाले हैं कि ये बेलन क्या होता है। तो इस टाइप का ये फिगर आपको दिख रहा होगा, या उसको हम सिलेंडर बोलते हैं इंग्लिश में और हिंदी में बेलन बोलते हैं। तो यहाँ पर इसका कर्व सरफेस, अब यहाँ पर मैं एक सवाल पूछता हूँ आपसे, तो हम इसके लिए कर्व surface area निकालेंगे कि लेटरल surface area निकालेंगे, बताइए जल्दी से। कर्व surface area बिल्कुल सही है, क्योंकि भैया गोल आकार है जिसमें कर्व वाला फिगर होता है ना, गोल आकार वाला फिगर के लिए हमेशा कर्व surface area निकालेंगे। तो देखो कर्व surface area का फॉर्मूला क्या होता है, इसका चारों तरफ का तुम एरिया निकालोगे, ना टॉप चाहिए ना बॉटम चाहिए, सिर्फ साइड साइड का चाहिए, तो आपको लगाओगे टू पाई आर एच। क्या लगाओगे? टू पाई आर एच। किसका होता है? Curve surface area of cylinder. तो यहाँ पर इसका चारों तरफ का पूछेगा तो याद कर लेना भैया, चारों तरफ का मुझे चाहिए एरिया, तो लगाओगे टू पाई आर एच। ठीक है, अब यहाँ पर एक सवाल आ गया भैया आर कहाँ से आएगा, एच कहाँ से आएगा, तो ये फिगर को देखते हुए मैं बताता चलता हूँ। कोई भी यहाँ से कोई भी आकार होता है, गोल आकार होता है, उसके अंदर रेडियस होता है, तो ये वाला यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, रेडियस होता है। और यहाँ से यहाँ वाली मैं यहाँ से ड्रॉ कर देता हूँ, नीचे भी आपका आर होगा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, हाइट बोलेंगे। क्या बोलेंगे बाबू? हाइट बोलेंगे। और जो पाई कहाँ से डालेंगे बाबू, पाई देखो क्वेश्चन में नहीं दिया तो आपको ये बाईस अपॉइंट सेवन डालना होता है, और या पाई की वैल्यू आपको कहीं गिवन होगा थ्री पॉइंट वन फोर इस टाइप से गिवन होगा, तो दोनों में से आप कुछ भी डाल सकते हैं, तो आपका चॉइस है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। टू का टू तो टू रहेगा, पाई की वैल्यू आप ये डालोगे, आर की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगा। ठीक है, एच कहाँ से मिलेगा, ये जो हमारे सिलेंडर का हाइट है यहाँ से यहाँ तक की दूरी, वो आपका हाइट हो गया, वहाँ पर वैल्यू डाल दोगे तो कब surface area निकल जाएगा। अब total surface area of surface area of cone, मतलब यहाँ पर बोल रखा है जो सिलेंडर है उसका टोटल surface area चाहिए, साइड का ऊपर नीचे चारों तरफ का चाहिए। तो फॉर्मूला आप देख सकते हैं, इसी फॉर्मूला से बना हुआ है, बट याद कर लीजिए क्योंकि बनाने, बनाने में फिर एग्जाम में बनाते मत फिरना, सीधा याद करो और चिपका देना, क्योंकि वहाँ डिस्क्राइब करना नहीं बोलेगा कि ये फॉर्मूला आप डिस्क्राइब करो, कैसे डिस्क्राइब हुआ, कैसे बना, वहाँ बनना नहीं पूछेगा, आपको सीधा फॉर्मूले लगा देना है। ठीक है, हाँ कभी आपको चाहिए कि हाँ ये बना कैसे, इसके लिए आपको बात करना है तो मेरे को बोलना, तो मैं अलग से आपको बना के दिखा दूंगा कैसे बन रहा है ये फॉर्मूला। तो अभी के लिए याद करो two pi R bracket H plus R, क्या होगा, two pi R bracket H plus R, ये आपका फॉर्मूला हो गया, इसको लर्न कर लेना है। वॉल्यूम, अब जो इस सिलेंडर के अंदर कितना लिक्विड आएगा, कितना सामान आएगा, सामान कैपेसिटी की बातें किया जाएगा, तो आपको वॉल्यूम निकालना होगा। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच, याद कर लेना, ठीक है ना। तो पाई आर स्क्वायर एच, तो यहाँ समझ में आ गया होगा आप लोग को, ठीक है। तो इसको हम इरेज करते हैं, ये मैं पूछूँगा अभी, है ना, तो दिमाग में रखना कि volume of pi R square H. अभी आगे हम एक क्वेश्चन भी करने वाले हैं, तो ये उतारिए जल्दी से। है नाम है उसका कोन, और ये देख सकते हैं आप लोग आइसक्रीम तो खाए होंगे, यस या नो। ये तो ये आइसक्रीम के ऊपर वाला पार्ट हटा दीजिए, इस टाइप का हो जाएगा। तो इसका आज हम क्या देखने वाले, कर्व surface area, इसका total surface area and volume कैसे निकालते हैं। और यहाँ पर एक ये फॉर्मूला भी दिख रहा होगा, तो एक नया होगा, आपने नाइन्थ क्लास में नहीं पढ़ा होगा, तो नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे वैसे। तो चलते हैं, सबसे पहले करते हैं कर्व surface area. मतलब कर्व surface area का मतलब होता है कि इसके चारों तरफ, देखो कर्व surface area का मतलब इसके चारों तरफ का एरिया चाहिए, तो फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल। देखो एक सर्कल का फिगर दिख रहा है, सर्कल में दिख गया तो आप रेडियस यहाँ से प्राप्त हो जाएगा, रेडियस यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पर आर तो मिल गया, पाई की वैल्यू भैया ने बताया था, पाई की वैल्यू क्या डालना है भैया, बाईस अपॉन सेवन, मतलब बाईस अपॉन सात डाल दीजिएगा, है ना। एल कहाँ से मिलेगा, एल का मतलब होता है स्लाइंट हाइट। तो स्लाइंट हाइट का मतलब ये होता है जो ये इस टाइप से जो लाइन दिख रहा है ना बाबू, इसी को स्लाइंट हाइट बोलते हैं। इसको एल से डिनोट किया जाता है। किससे किया जाता है, एल से, ठीक है। और यहाँ पर एल निकालने का और हाइट क्या होता है, यहाँ से जो, यहाँ से एक जो लाइन जाएगा तो इसको हम हाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइट। तो एक, एक देख सकते हैं right angle, right angle formula लग रहा होगा, और राइट एंगल ट्रायंगल में कौन सा फॉर्मूला लगता है, बाय पाइथागोरस फॉर्मूला। तो ये वाला फॉर्मूला वहीं से जनरेट हुआ है, मुझे पता हुआ है ये वाला लाइन, ये वाला एल हो जाता है, ये वाला हमारा रेडियस है, और ये क्या है, हाइट है। इसको लिखने का तरीका बताता हूँ। बड़े वाला पहले लिखते हैं, बड़ा वाला पहले लिखते हैं, इसका स्क्वायर कर देंगे, इक्वल टू आर स्क्वायर हो जाएगा प्लस एच स्क्वायर हो जाएगा। तो ये एक फॉर्मूला आपका बन के तैयार हो गया। यहाँ पर स्लाइंट हाइट एल निकालने का फॉर्मूला होता है ये, तो एल के ऊपर स्क्वायर है तो दूसरे देश में जाएगा तो बन जाएगा रूट, तो R square plus H square, ये आपका फॉर्मूला जनरेट हो गया। कभी भी क्वेश्चन में दो तीन चीज़ में से दो चीज़ गिवन होगा, मतलब दो चीज़ का गिवन कभी ऐसा भी हो सकता है कि आर गिवन है, एच गिवन है, तो आप ये निकाल लोगे। कभी ऐसा हो कि भैया एल दिया है, आर दिया है, कहेगा एच निकालो, तो भैया आपको प्लस माइनस इधर उधर करना आना चाहिए, नहीं आ रहा है तो सीख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर समझ में आ गया एल कैसे निकालते हैं। तो मैं सीधा बताता हूँ कर्व surface area का फॉर्मूला होता है curve surface area of cone, तो पाई आर एल। तो मैंने एल निकालना भी बता दिया कहाँ से निकलेगा। Total surface area, total surface area of cone, इसका टोटल ऑफ कोन चाहिए तो क्या है, pi R bracket L plus R, pi बोलो, pi R bracket L plus R, ये आपका फॉर्मूला हो गया, इसको याद कर लेना है।
ठीक है। वॉल्यूम, वॉल्यूम का फॉर्मूला देखिए बहुत इजी है, वन अपॉन थ्री। क्या होता है वन अपॉन थ्री, क्या है बाबू, पाई आर स्क्वायर एच। ये आपका फॉर्मूला हो गया वॉल्यूम का, ठीक है। तो आपको ऐसे याद कर लेना है इसको। वॉल्यूम ऑफ कोन बोलेगा तो आप लिखोगे one upon three pi R square H, ठीक है, क्लियर हो गया। और हमारा स्लाइंट हाइट का फॉर्मूला मैंने जनरेट करके बता ही दिया कैसे बना है, आपने उतार लिया है। तो चलते हैं आगे। चलिए फ्रेंड, तो आप फिगर हमारा फाइव है स्फीयर। तो स्फीयर में देख सकते हैं यहाँ पर पहला लिखा कर्व सरफेस है, लेटरल surface area. इसका निकलेगा बॉल का कर्व surface area नहीं निकलता है। क्यों नहीं निकलता? क्योंकि जो बॉल होता है ना उसका कोई सरफेस मतलब टॉप बॉटम नहीं होता, तो टॉप बॉटम होता ही नहीं है तो उसका भैया कर्व सरफेस कैसे निकलेगा। आप बॉल है भाई, बॉल का तुम चारों तरफ का निकालो, ऊपर नीचे कुछ है ना, वो तो सब एक ही जैसा होता है ना। तो इसलिए कर्व surface area हम कर्व area ऑफ स्फीयर मतलब इसमें नहीं निकालेंगे। तो फिर क्या होगा, टोटल सरफेस निकाल लेंगे, बिल्कुल निकालेंगे। टोटल surface area of sphere का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर, है ना, four pi R square. Volume पूछेगा कि भैया जो बॉल है उसके अंदर कितने हवा है या कितना उसके अंदर मैं सामान डाल सकता हूँ, पॉइंट थ्री पाई आर क्यूब। तो यहाँ पर फोर अपॉन है, ये अपॉन है ऐसे वाला है ना, पाई डाल दो बाबू, पाई आर क्यूब, ये आपका किसका हो गया, वॉल्यूम का हो गया फॉर्मूला, ठीक है।
R cube.
तो आपका देख सकते हैं कोई गोल है तो यहाँ पर रेडियस मिल जाएगा, ठीक है। और हमेशा आगे बताऊंगा जो डायमीटर होता है, डायमीटर का आधा कर तो आपको रेडियस मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी आकार होगा उसके अंदर रेडियस आपको मिल जाएगा। इसमें कुछ तो है नहीं, पाई की वैल्यू आप डाल ही दोगे, आर की वैल्यू आपको कोई भी चीज़ होगा उसका गिवन होगा। चलिए तो आगे चले, हेमिस्फीयर फिगर है। तो हेमिस्फीयर का मतलब क्या होता है, कोई भी बॉल है उसका हाफ कर दीजिए, हाफ करने पर आपको इस टाइप का दिखेगा। तो ये हमारा एक होता है हेमिस्फीयर। तो हेमिस्फीयर का फॉर्मूला क्या होता है, इसमें कर्व सरफेस निकलेगा बिल्कुल, क्योंकि इसका टॉप दिख रहा है, ठीक है ना। तो इसके साइड वाला चाहिए तो कर्व सरफेस इसका होगा, बट स्फीयर का नहीं होता, हेमिस्फीयर का होता है। तो इसका क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। Total surface area, total surface area of cone क्या होगा, इसका नीचे का भी चाहिए ऊपर का भी चाहिए, तो इसका टोटल क्या होगा, थ्री पाई आर स्क्वायर.
Pi R
तो याद कर लेना, हेमिस्फीयर का मतलब होता है कब सरफेस निकालना तो क्या हो जाएगा, two pi R square, but ऊपर का भी निकालना है तो क्या हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। वॉल्यूम क्या होगा बताइए, volume two upon three pi R square क्या हो जाएगा, जब क्यूब होगा।
cube.
तो देखिए जो स्फीयर था ना, सेम एज इट इज है, जो हमारा स्फीयर का था क्या था, volume four upon three pi R cube, है ना। और हेमिस्फीयर का क्या हो जा रहा है यहाँ पर, two upon three pi R cube.
Pi R.
तो यहाँ पर एक फॉर्मूला याद करने का सीधा सीधा सिंपल हो कि भैया जो बॉल है उसका आधा कर दीजिए, तुम इसको आधा कर दोगे, आधा करने पर ही देखो ये से कट जाएगा, तो आपका आंसर ये मिलेगा, क्योंकि ये आधा ही बॉल का तो तुम निकाल ले हो स्फीयर, या आधा बॉल का ही तो हेमिस्फीयर कहते हैं, आधे बॉल को ही तो क्या बोलते हैं, हेमिस्फीयर बोलते हैं। इसका फॉर्मूला डिट्टो हेमिस्फीयर का है, मतलब स्फीयर के जैसा है। हेमिस्फीयर का फॉर्मूला हमें कैसा है, स्फीयर के जैसा है, बट उसमें क्या है, जो वैल्यू उसे टू से डिवाइड कर दीजिए। तो फ्रस्टम ऑफ कोन, ये कोन से निकल कर आया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं एक कोन है, कोन का आपने नीचे वाला पार्ट खा गए हैं, तो उसके बाद जो बच रहा है ना उसी को क्या बोलते हैं, फ्रस्टम कोन बोलते हैं, ठीक है। तो फ्रस्टम कोन में बहुत ईजी है, इसमें भी आपको कुछ नहीं लगाना, ये जो छोटा वाला है उसको स्मॉल are मानना है, और जो यहाँ से यहाँ तक वैल्यू उसको कैपिटल आर मानना है, आर का मतलब रेडियस मानना है, ठीक है ना। तो इतना क्लियर हो गया। और जो स्लाइंट हाइट होगा तो ये तो एल, एल दोनों में सेम ही रहेगा, बट are को इसमें आपको बड़े वाले को कैपिटल आर मान लेना है और छोटे वाले को स्मॉल आर मान लेना है, इतना कर लिए, ठीक है। इसमें कर्व surface area होगा, बिल्कुल होगा, इसके साइड वाला एरिया निकालना है तो कर्व surface area फॉर्मूला क्या होता है, two pi L bracket R plus R, मतलब आर प्लस आर में क्या बोल रहे होगे, small R plus capital R हो जाएगा, क्योंकि जो कोन है उसका क्या फॉर्मूला था, पाई, पाई आर एल था कि नहीं था, तो मैं पाई तो पाई रहने देता हूँ, एल को एल रहने दो, आर यहाँ पर कितने हैं, कोन में एक था बट यहाँ पर दो है, तो दोनों क्या होगा, एक बड़ा छोटा और एक बड़ा को प्लस कर देंगे। तो सेम कोन के जैसा फॉर्मूला दिमाग लगाओगे तो याद हो जाएगा, नहीं होगा तो आपको इसी को दो तीन बार लिखे, हर क्वेश्चन में आप यूज करोगे ये फॉर्मूला, आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो अभी बस याद कर लो, curve surface area of frustum of cone का होता है two pi L bracket R छोट small R plus capital R होता है। अब total surface area of cone, तो देखो पाई एल, पाई एल सीधा रहने देना, फिर कहना आर प्लस आर, फिर ब्रैकेट प्लस क्या हो जाएगा, pi R square plus R, मतलब कैपिटल आर स्क्वायर। ये आपको याद कर लेना है टोटल, है ना। ये फॉर्मूला एक मार्क्स का आता है कभी कभी, तो इसके लिए याद कर लेना है इसको। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है one upon three pi H bracket R square, R smaller R square plus capital R square plus R multiply capital R, मतलब यहाँ पर मैं बोल देता हूँ smaller R into capital R into, है ना, इंटू हो रहा है, ब्रैकेट बंद कर देना, ये आपका वॉल्यूम को हो गया। स्लाइंट हैंड जो पीछे पड़े थे सेम एज इट है, बट are के जगह आप क्या लिखोगे, बड़े आर में से छोटे आर को माइनस करोगे, उसका स्क्वायर कर दोगे, तो आपका ये फॉर्मूला रेडी हो गया, ठीक है। हम पहले पढ़े नहीं थे, देखो ना यार, हमने एल क्या था, L cap H square plus R square, है ना। तो यहाँ पर आर तो दो आर है, तो यहाँ पर क्या आर डालेंगे, सेम एज इट इज रहेगा, बट डिफरेंट क्या होगा, बड़े आर में से छोटे आर को माइनस कर देना है और इसका स्क्वायर कर देना है ना।
तो ये आपको दिमाग में लगाना है और बस यही था। जल्दी से उतारिए और एक क्वेश्चन हम करेंगे। इस वॉल्यूम इस टाइप का आपके पास फिगर आ गया या ऐसा आ जाएगा कि इस टाइप से फिगर मस्ट कर रखा है कि एक फिगर के ऊपर दूसरा फिगर क्या होता है, माउंट हो रखा है, तो बताइए इसका वॉल्यूम क्या होगा। या ऐसा पूछ सकता है कि टोटल surface area ऑफ ये जो आर्टिकल बना है या फिगर बना है उसका एरिया बताइए। तो आपको फॉर्मूले याद होना चाहिए, इसका अलग फॉर्मूला याद होना चाहिए, इसका अलग याद होना चाहिए। तो यहाँ पर वॉल्यूम की बात क्या है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि बताइए वॉल्यूम बताइए इसका। तो मैं इसका कोन जो दिख रहा है, कोन का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता होना चाहिए। वॉल्यूम ऑफ कोन होता है, वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला होता है one upon three pi r square h,
Yes.
pi r square h, yes या नो, सही है। और यहीं पर जो आपका सिलेंडर है बाबू, सिलेंडर का वॉल्यूम ऑफ मतलब वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला होता है, जल्दी से बताइए, पाई आर स्क्वायर एच होता है।
Pi r square
अब दोनों का वॉल्यूम करना है तो हम सीधा यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखने का तरीका देखिए, फाइंड वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ऑफ आर्टिकल लिख देता हूँ बाबू, आर्टिकल कोई भी आर्टिकल है, मतलब ये एक कोई फिगर है, तो कैसे निकलेगा, volume of, volume of cone, यहाँ पर ऐसे लिख लेना है, प्लस क्या होगा वॉल्यूम ऑफ, लिखो जल्दी से, Volume of,
cylinder. Cylinder.
Volume of cylinder. इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ये तो मैंने ऐसे ही बता दिया था समझाने के लिए। तो वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला होता है one upon three pi r square h plus volume of cylinder क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ कोन तो ये हो गया, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का होता है पाई आर स्क्वायर एच। समझ में आ गया। अब देखिए जो वॉल्यूम ऑफ कोन है तो कोन का फिगर डालना, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ मान लेता हूँ स्लाइंट हाइट तो दिया है, दिया है तो हमें स्लाइंट हाइट यूज़ नहीं करना, आर तो मान लो इसका जो आर है ना, दोनों का are they रखा है, दोनों का आर मतलब जो सेम होता है, तो इसका जो आर ट्वेल्व है ना, तो इसका भी कितना होगा, ट्वेल्व ही होगा, ठीक है ना। तो मैं आर मान लेता हूँ दोनों का सेम है, और उसके बाद पाई की वैल्यू भी सेम है, और क्या सेम हो सकता है, एच, तो इसका अलग एच होगा, इसका अलग एच होगा। तो मैं मान लेता हूँ इसका एच है दस, कितना मान लेता हूँ दस, और इसका मान लेता हूँ पाँच, पाँच मान लेता हूँ, पाँच मान लेता हूँ, ठीक है मान लिया, सेंटीमीटर, इसका भी सेंटीमीटर। तो देखिए मैंने जो जो कॉमन है ना, one upon three as it is pi है, तो पाई यहाँ ले लो कॉमन, आर स्क्वायर दोनों में आर स्क्वायर सेम है, क्योंकि देखो उसी पर मस्ट हो रखा है ना, दोनों एक ही पर आ रखा है, तो जो इसका बेस और इसका बेस दोनों का बेस सेम है, उसी बेस पर ये कोन चिपका हुआ है, तो जो उसका रेडियस सेम होगा, तो दोनों का सेम रेडियस है तो हम कॉमन ले लेते हैं, और एच अलग अलग है तो एच को जैसा का तैसा रहने देते हैं। तो वन अपॉइंट थ्री वन अपॉइंट थ्री यहाँ बचा, पाई ले लिया था आर स्क्वायर और साथ में एच यहाँ पर रहेगा, प्लस पाई मैंने बाहर ले लिया, आर स्क्वायर भी ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचेगा, एच बचेगा। तो यहाँ एच दोनों का डिफरेंट है, तो दिमाग में रहना ये कौन का हो गया, एच लेना है यहाँ पर, यहाँ पर सिलेंडर का लेना है, सिलेंडर का एच लेना है। तो पाई की वैल्यू मैं ऐसे डाल दिया, कुछ चला जाएगा नहीं जाएगा, और आर की वैल्यू दोनों का सेम था, मैंने क्या लिया, टू ट्वेल्व लिया है कि नहीं लिया है, बिल्कुल। और one upon three H, H यहाँ पर कोन का, कोन का मैं क्या लिया हूँ, फाइव लिया हूँ, प्लस एच हाइट किसका भैया, सिलेंडर का, सिलेंडर का कितना है बाबू, दस, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, ट्वेल्व, बस कैलकुलेशन आपको करना है, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, फिर यहाँ पर आपको ब्रैकेट डाल देना है, इसको इससे गुना करोगे तो five upon three plus ten, ठीक है। अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन डाल दीजिए। इसको आप सॉल्व कर पाओगे क्या, इंटू कर पाओगे, नहीं कर पाओगे, तो मैं इसको रहने देता हूँ अभी। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ इंटू फोर्टी फोर। आप इसको सॉल्व कर लेना, मैं तो ऐसे रेंडमली कोई भी क्वेश्चन ले लिया हूँ आपको समझाने के लिए। प्लस तीन के एक के पहाड़, हाँ रुको मैं ऐसे बोलता हूँ, एक के पहाड़े में तीन आता है, नहीं आता, एक के पहाड़े में, एक के पहाड़े में तीन, तीन बार में, जितने बार में आता है ऊपर वाला से गुना कर दोगे तो तीस आएगा, ठीक है। सॉल्व करने पर देखो three one four forty four, ये सॉल्व करोगे तो थर्टी फाइव अपॉन क्या आ जाएगा बाबू, थ्री। इसके बाद आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, थ्री के टेबल से जा सकता है ये, नहीं, देखो ये वन आ जाएगा और यहाँ पर मैं फोर, यहाँ पर सिक्स, यस या नो, नहीं सिक्स नहीं आएगा, आठ आएगा। तो इसको इंटू कर दीजिए तो three four multiply forty eight multiply thirty five, इसको आपस में इंटू करने पर जो आंसर आएगा ना वो आपका क्या आएगा, वॉल्यूम की वैल्यू। किसकी आएगी वैल्यू, वॉल्यूम। अब यहाँ पर जो डायमेंशन दिया गया सेंटीमीटर दिया है ना, तो हमेशा डायमेंशन में क्या लगेगा, सेंटीमीटर क्यूब लगेगा। मीटर दिया हो तो आंसर में क्या लग जाता, मीटर क्यूब लग जाता, वॉल्यूम में क्यूब लगता है। तो वैसे ही आ जाता फाइंड एरिया, है ना, एरिया निकालो तो इसका टोटल, टोटल surface area, इसका कौन लगा देते, इसका लगा देते, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको करना होगा। तो अभी बस समझाने के लिए बताया हूँ, जब एक्सरसाइज करेंगे तो और अच्छे से आपको बताएंगे। तो जल्दी से राइट डाउन करिए और इसको सॉल्व करके।